नमस्कार, welcome to eighth pay commission latest updates. आज के इस सेशन में हम देखेंगे dearness_allowance पर लेटेस्ट अपडेट सरकार की तरफ से क्या आया है। dearness_allowance जो July 2024 का बढ़ना अभी ड्यू है और जिसका निर्धारण, जिसका डिटर्मिनेशन जनवरी से लेकर के जून तक के जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नंबर आते हैं इंडस्ट्रियल वर्कर्स के, जो डेटा आता है उस पर डिपेंड करता है। कल 10 July 2020-24 को सरकार ने, सरकार की ministry of labour and employment ने, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आता है, उन्होंने माह मई यानी कि मंथ ऑफ मई 2024 के कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नंबर के जो डेटा हैं वो इशू कर दिए हैं। इसका July 2024 से क्या फर्क पड़ेगा, अभी तक जून के डेटा नहीं आए हैं, क्या इसके बावजूद भी dearness_allowance जो July 2024 का वो फिक्स हो गया है, तो इसी सब में, सब के बारे में हम छोटे से सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। हम बता दें कि कल जैसे ही डेटा आए हैं, July 2024 का DA 100% श्योर हो गया है। उसमें पॉइंट्स में, डेसिमल्स में उसमें डिफरेंस आ सकता है, लेकिन जो गवर्नमेंट हमें DA देती है 1%, 2%, 3%, एक्चुअली हमें जो DA मिलता है वो डेसिमल्स में जो DA बढ़ता है उसके हिसाब से नहीं, वो कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। 3.25, 3.4 तो आपको जो DA मिलना होता है वो 3% का इंक्रीमेंट मिलना होता है। 3.6, 3.9 भी गया तो भी आपको जो DA है उसी के हिसाब से मिलना होता है। ये हर एक 12 महीने की कैलकुलेशन जो हो चल रही होती है। हम यहाँ पर डिस्कस कर लें, यहाँ पर हमने जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, ये मई का सीपीआई है जो कि एक पर्टिकुलर फॉर्मूले से डिसाइड किया जाता है, जो कि जिसकी डिटर्मिनेशन के लिए बहुत सारी चीजें जो है अपना रोल जो है वो प्ले करती हैं। यहाँ पर हमने दिखा रखा है फूड एंड बेवरेजेज, पान, सुपारी, टोबैको एंड इंटॉक्सिकेंट्स। पर समझ नहीं आता कि गवर्नमेंट ऐसी चीज़ों को क्यों जो डेली लाइफ में जो इनके भाव बढ़ने से, इनके रेट्स बढ़ने से इनको इंक्लूड करती है। Clothing and footwears, housing, fuel and light और भी कुछ मिसलेनियस चीज़ें हैं उनके अंदर इंक्लूड करती है और फिर ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नंबर निकाला जाता है, जिसके तहत मई का जो कंज्यूमर इंडेक्स प्राइस जो है वो हमें मिल गया है और इसी से डिसाइड होता है आने वाला DA। और ये मई महीने के लिए 139.9 है, जिससे आज की डेट में DA का रेट जो बढ़ करके 52.91% हो जाता है। गवर्नमेंट साल में दो बार ही इसको अनाउंस करती है, तो आज की डेट में अगर गवर्नमेंट को अनाउंस करना हो मई तक का 2% अनाउंस करेगी। हालांकि आपको पता है कि जनवरी से लेकर के जून तक के डेटा जो है इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। अब आप बोलेंगे कि कैसे फिक्स हो गया है कि भाई July का, ये तो अभी तक इंडेक्स आया ही नहीं है अभी तक जून के महीने का, तो, तो आप July के DA की कैसे बात कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे मल्टीपल एग्जांपल्स के साथ में कि DA जो है वो July का इस तरीके से फिक्स हो गया। हम पहले ही क्लियर कर दें कि July का जो मिलने वाला जो DA है, महंगाई भत्ता है, आपको तीन परसेंट से ज़्यादा एक परसेंट भी नहीं मिले, एक परसेंट का मतलब पॉइंटों में भी नहीं मिलेगा। रीजन क्या है? अगर अब जून का इंडेक्स जो कि जुलाई के महीने में, सॉरी जुलाई तो अभी चल रहा है, अगस्त के महीने तक जो डिक्लेयर हो जाएगा, जिसके डेटा है वो जुलाई अगस्त के महीने तक आ जाएंगे। मान लीजिए ये कम भी जा सकता है, इससे मैटर नहीं करता। ये फिर कंपेयर किससे होता है, जून का डेटा ठीक बारह महीने पहले जून 2023 से कंपेयर होता है। मान लीजिए ये डेटा 140.2 आया, ये 139.9 भी आ सकता था, इसका हमने फिगर लिखा नहीं है कि उससे DA कितना हुआ होता, हालांकि थ्री परसेंट उससे भी निश्चित आता। ये डेटा जो है ये 142, 140.2 आता है ये इंडेक्स, तो DA कितना हो जाएगा 53.25, यानी कि तीन परसेंट का इंक्रीमेंट। अगर ये डेटा 140, ये एकदम से हमने हाइपोथेटिकली लिखा हुआ है, एकदम से रैंडम नंबर्स हमने लिखे हुए हैं, 141.4 अगर ये आता है तो DA कितना होगा 53.36 परसेंट, यानी अगेन थ्री परसेंट का इंक्रीमेंट। अगर ये डेटा 144.9 का आता है ये इंडेक्स नंबर, तो भी DA 53.69 होगा, यानी थ्री परसेंट का इंक्रीमेंट। चार परसेंट भी बढ़ सकता है क्या, किस सिचुएशन में? अगर ये इंडेक्स 149 या इससे ज्यादा आए तो फिर जाकर के DA जो है वो कितना आपको देखने को मिलेगा, आपको 54.06 परसेंट यानी कि फोर परसेंट देखने को मिलेगा, जो कि किसी भी परिस्थिति में संभव नहीं है। अब कहने का मतलब ये जून के महीने के लिए जो इंडेक्स आता है वो कितना भी आए, जैसे आपका जुलाई 2024 का जो DA है, dearness_allowance है, महंगाई भत्ता है, वो तीन परसेंट ही बढ़ेगा। कब बढ़ेगा? सितंबर महीने के सेकंड से थर्ड वीक में ये अनाउंस कर दिया जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं है, सरकार पर डिपेंड करता है किस तरह की मीटिंग्स होती हैं सरकार से, तो डिपार्टमेंट ही डिसाइड करता है, लेकिन सितंबर के महीने में ये जो है वो मोस्ट प्रोबेबली डिक्लेयर हो जाता है। दस से पहले डिक्लेयर हो जाता है तो सितंबर की मंथ की सैलरी से ही आपको मिलने लग जाएगा। अगर दस के बाद में डिक्लेयर होता है, दस बारह के बाद में डिक्लेयर होता है, तो आपको अगस्त, जो अक्टूबर के महीने की सैलरी से आपको मिलेगा और उसके पीछे के जो तीन महीने का एरियर्स जो हैं आपके अकाउंट में जो हैं वो डिसबर्स कर दिए जाते हैं। इस सेशन का हमारा करने का एक ही मतलब था, आपको भी इन चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि dearness_allowance महंगाई भत्ता क्या GovernmentEmployees को खुश करने के लिए ऐसे ही हवा में बढ़ा देती है क्या? जी नहीं। इसके लिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एक नंबर बना हुआ है इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए, जिसको all India consumer price index number A I C P I N बोलते हैं, और ये इंडस्ट्रियल वर्कर्स के जो एक फॉर्मूला है उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है और इसका इंडेक्स नंबर आता है, हर महीने का इंडेक्स नंबर आता है, जो कि हमारे कंज्यूमेबल्स एंड डेली लाइफ में यूज होने वाली चीज़ें हैं उनके रेट्स के हिसाब से इसको डिसाइड किया जाता है और उन्हीं के हिसाब से फिर इंक्रीज ऑन DA जो है मंथली वो डिसाइड किया जाता है, जो कि फिलहाल आज के समय में अगर हम देखें मई का डेटा आने के बाद में 52.91 परसेंट है, तो क्या ये पॉइंट नाइन ही बढ़ेगा? जी नहीं, ये कितना भी बढ़ जाए लेकिन ये 54 को क्रॉस नहीं कर पाएगा। जो जून के जितने भी जो भी डेटा आएगा उसके हिसाब से ये 54 को क्रॉस नहीं कर पाएगा। इसका मतलब साफ सा है कि आपका जो आने वाला जो DA है वो केवल और केवल तीन परसेंट बढ़ेगा।
आपको जानकारी होनी चाहिए कि 23 या 24 जुलाई को, 23-24 जुलाई को भारत सरकार मीन्स यूनियन बजट जो है वो पेश करने वाली है संसद में, और उससे पहले ओपीएस के बारे में, Old Pension Scheme के बारे में बड़े रूमर्स आ रहे हैं। हम इसको लेकर के एक बड़ा सेशन आप लोगों के सामने प्रेजेंट होंगे ओपीएस के बारे में कि क्या-क्या प्रोबेबल है, वो तो बजट आने के बाद में और इसका हम एनालिसिस करेंगे जो भी बजट के अंदर आता है। मोस्ट प्रोबेबल है ओपीएस के बारे में, क्योंकि कल टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी लगभग हर एक चैनल ने इस चीज़ को कवर किया है कि गवर्नमेंट Old Pension Scheme से अपना जो किनारा कर रही है, हम थोड़ा सा बता देते हैं आप लोगों को वो। लेकिन गवर्नमेंट चाहती है कि कर्मचारियों का जो रोष है उसको देखते हुए कि आप लोगों को एक निश्चित डिफाइंड गारंटीड पेंशन मिले, तो उसके ऊपर काम कर रही है। उन्होंने क्या काम किया, लेकिन जो रूमर्स निकल करके बाहर आए हैं वो हम आप लोगों के साथ में आने वाले सेशन में 2-3 दिन के अंदर डिस्कस करेंगे पूरे लेंदी वीडियो में। इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.